नमस्ते दोस्तों, मैं हूं Parveen Rana और आपका स्वागत है एल्गो क्रैब के Trading Tutorial के नए वीडियो में। आज हम बात करेंगे Super Trend Strategy के बारे में, जो trading में एक पॉपुलर technical analysis टूल है। जानेंगे किस तरीके से Algo Trading कर सकते हैं आप हमारे प्लेटफॉर्म का इस्तेमाल करके। तो दोस्तों, Super Trend Strategy जो होती है वो एक trend-following strategy है जो price action and volatility के बेसिस पे trading signal जनरेट करती है। ये indicator हमें trend डायरेक्शन यानी कि एंट्री एंड exit पॉइंट को आइडेंटिफाई करने में मदद करता है। Super Trend का calculation प्राइस और एवरेज ट्रू रेंज के आधार पर होता है। जब current market price Super Trend की लाइन के ऊपर होता है तो हम अप ट्रेंड इंडिकेट करते हैं, और जब प्राइस Super Trend की लाइन के नीचे होता है तो हम डाउन ट्रेंड इंडिकेट करते हैं। इसके cross point trading signal generate करते हैं, यानी कि मान लीजिए कोई कैंडल क्लोज हुई और वो कैंडल क्लोज हुई तब Super Trend की लाइन के ऊपर क्लोज हुई तो बाय है। अगर कोई कैंडल क्लोज हुई और वो Super Trend की लाइन के नीचे क्लोज हुई तो सेल है। इस तरीके से ट्रेंड के डायरेक्शंस हमें मिलते हैं। तो चलिए अब Super Trend Strategy को प्रैक्टिकल एग्जांपल के साथ समझते हैं। देखिए कैसे कि Super Trend के क्रॉस के बाद आपको ट्रेडिंग डिसीजन मिलेगा और इस हिसाब से आप ऑटोमेटिक trading करते हैं, कर सकते हैं। हमारे वीडियो में आपको ये सब चीज़ें वर्चुअली तो दिखाई नहीं देंगी क्योंकि स्ट्रैटेजी बैक एंड पे कोडेड है और हम किसी तरीके का चार्ट और किसी तरीके की लाइनें अपने प्लेटफॉर्म पर नहीं दिखाते हैं, लेकिन आपको इजीली ये मालूम चल जाएगा कि अभी कौन सा ट्रेंड चल रहा है और जब भी नया ट्रेंड या नया सिग्नल बनेगा तो उसके हिसाब से आपका ऑटोमेटिकली ट्रेड हो जाएगा। दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। जो लोग पहली बार वीडियो देख रहे हैं उनसे मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि प्लीज़ वीडियो को लाइक और कमेंट कीजिएगा और अभी तक अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। तो चलिए अब वीडियो में आगे बढ़ते हैं। तो दोस्तों, जैसे ही आप हमारे प्लेटफॉर्म पर लॉगिन करते हैं आपको इस तरीके का डैशबोर्ड मिलता है। इस डैशबोर्ड में आपको अलग-अलग स्ट्रैटेजीज मिलती हैं, जिनमें कि ईगल और इंट्रामैक्स स्ट्रैटेजी के बारे में हम ऑलरेडी वीडियो बना चुके हैं। आज का वीडियो Super Trend के बारे में है। अगर आपको Super Trend की जानकारी लेनी है तो आप यहाँ पर इसको क्लिक कर सकते हैं, मोर इन्फो को, आपको इस indicator के बारे में जानकारी मिल जाएगी। बाकी मैं आपको प्रैक्टिकल करके दिखाऊंगा किस तरीके से ऑटोमेटिक trading होता है। ठीक है दोस्तों, तो सबसे पहले काम जिस तरीके से मैं हर बार बताता हूँ, सबसे पहला काम है आपका ब्रोकर लिंक करना। उसके लिए आपको ऑथेंटिकेशन में जाना होगा। रोज़ सुबह आठ बजे से नौ बजे के बीच आपको ऑथेंटिकेशन करना अनिवार्य है। अगर आप ऑथेंटिकेशन नहीं करेंगे तो आपका जो ट्रेड है वो ऑटोमेटिक आपके trading प्लेटफॉर्म पर नहीं जाएगा। तो ये चीज़ आपको बहुत खास से ध्यान रखनी है। अब मैं आपको दिखाता हूँ। सबसे पहले टोकन लेना होता है। टोकन के लिए आपको आईडी क्लाइंट आईडी डालनी होगी, जैसे कि मैं यहाँ पर एल ब्लू का अकाउंट यूज़ कर रहा हूँ। क्लाइंट आईडी डालने के बाद आपको जनरेट टोकन पे क्लिक करना होगा। जनरेट टोकन पे जब आप क्लिक करेंगे तो ये आपको ब्रोकर की वेबसाइट पर लेके जाएगा। यहाँ आपको पासवर्ड डालना है। पासवर्ड डालने के बाद आपको बाकी के प्रोसेस कंप्लीट करने हैं और जब सब प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा तो ये वापस आपको रीडायरेक्ट करके हमारी वेबसाइट पर इस तरीके से लेकर आ जाएगा। आपको वैलिडेट टोकन पे क्लिक करना है। जब आप वैलिडेट टोकन पे क्लिक करेंगे तो आपको दिखेगा कि एक्सेस टोकन यहाँ पर वैलिड दिखा रहा है। ठीक है दोस्तों, अब क्योंकि वक्त हो चुका है चार बज के पचास मिनट शाम के, तो इक्विटी की मार्केट ऑलरेडी बंद हो चुकी है। मैं आपको जो ट्रेड करके दिखाऊंगा वो करके दिखाऊंगा कमोडिटी के मार्केट में। तो दोस्तों कमोडिटी में हम क्रूड ऑयल के लिए ट्रेड करेंगे, नॉर्मल trading नहीं करेंगे, डायरेक्ट हम ऑप्शन trading करेंगे। अगर आपको नॉर्मल trading भी करनी है तो भी आप कर सकते हो बहुत ही आसानी से, लेकिन मैं आपको नॉर्मल trading का फंक्शन बाद में बताऊंगा। सबसे पहले मैं आपको ऑप्शन trading का फंक्शन बताता हूँ। तो आपको सबसे पहले जाना होगा ऑप्शन trading में और वहाँ पर ऑप्शन स्ट्रेटजीज में। यहाँ पर बैंक निफ्टी का सिंबल क्रिएटेड है। अब हम कमोडिटी का क्रिएट करेंगे। हम इसमें Super Trend Strategy को यूज़ करने वाले हैं तो सुपर ट्रेंड डालेंगे। अब यहाँ पर हमको सिंबल लगाना है तो हम यहाँ पर क्रूड ऑयल का सिंबल यूज़ करेंगे। ये क्रूड ऑयल आ गया। इसमें दोस्तों डे नहीं डालना है हमको, क्यों? क्योंकि इसका जो एक्सपायरी होता है वो मंथली होता है, इसमें वीकली नहीं होता। तो इसके लिए हम सीधा यहाँ पर मंथ सेलेक्ट करेंगे और ईयर सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद एम आई एस कर दिया, क्वांटिटी में मैंने वन कर दिया है। टारगेट मेरे को बीस पॉइंट का रखना है, स्टॉप लॉस मुझको पंद्रह पॉइंट का रखना है। इंट्राडे के लिए स्ट्रेटजी है। टाइम फ्रेम को मैं थोड़ा छोटा कर रहा हूँ और उसकी वजह ये है दोस्तों क्योंकि इस वीडियो के अंदर अंदर मुझे आपको ट्रेड करके दिखाना है किस तरीके से आने पे सिग्नल आपका अपने आप ट्रेड होगा। आपको ये नहीं करना है वन मिनट पे, क्योंकि वन मिनट पे और जो पैरामीटर मैं अभी लगा रहा हूँ उस पर कभी भी प्रॉफिट नहीं आएगा आपको। हाँ, तो आपको ये चीज़ ध्यान रखनी है कि आपको वो सब नहीं करना है। मैं कर रहा हूँ क्योंकि मुझे सिग्नल जनरेट करके दिखाना है। यहाँ पर मैं पैरामीटर्स जो वो काफ़ी फास्ट कर रहा हूँ, ठीक है। तो इसको करने के बाद हमने इसको स्टार्ट कर दिया है। अब यहाँ पर सिंबल को हमने स्टार्ट कर दिया है। अब यहाँ पे आप देखेंगे तो ये हर एक मिनट के बाद कुछ ना कुछ डिटेल हमें प्रोवाइड करता है। तो चार बज के पचपन मिनट पर हमें ये प्रोवाइड करेगा कि किस तरीके से हमारा सिग्नल बनने वाला है और क्या होने वाला है। तो हर एक मिनट के बाद अब ये ट्रेंड को अपडेट करता रहेगा कि बाय एंड ट्रेंड क्या है, सेल ट्रेंड क्या है। तो उस हिसाब से हम धीरे धीरे इसमें आगे बढ़ेंगे और नया सिग्नल आने पे मैं आपको दिखाऊंगा कि किस तरीके से सिग्नल प्लेस हुआ और वो कहाँ गया। अब एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ मैं दोस्तों आपको बताता हूँ कि सिंबल के कार्ड में अगर आप अभी देखोगे तो ये आपको तेईस जुलाई के कॉन्ट्रैक्ट यानी कि क्रूड ऑयल के प्राइस बता रहा है, लेकिन जब आपका सिग्नल आएगा तो ये ऑप्शन में ट्रेड करेगा और उस उस टाइम पे आपका ये सिग्नल सिंबल का नाम बदल देगा और ऑप्शन का सिंबल यहाँ पर आपको दिखाई देगा और प्राइस भी ऑप्शन का ही दिखाई देगा।
तो जब इसमें कोई ट्रेड रहता है इस पर्टिकुलर स्ट्रेटजी में तो ये ऑप्शन का ही प्राइस दिखाता है, चाहे आप निफ्टी कर लो चाहे आप बैंक निफ्टी कर लो। और जब इसमें कोई सिग्नल नहीं रहता है तो ये आपको प्राइस जो दिखाता है वो फ्यूचर का प्राइस दिखाता है। तो अभी आप देख सकते हैं कि इसने हमें ट्रेंड दिखाया है कि सेल का ट्रेंड ऑलरेडी चल रहा है, ठीक है। तो जब ये सेल का ट्रेंड यहाँ पे बाइंग के ट्रेंड में कन्वर्ट होगा तब हमारा ट्रेड होगा। अब ये हर एक मिनट पर चेक करता रहेगा कि कब बाय का ट्रेंड आ रहा है। तो जब भी बाय का ट्रेंड आएगा ये ट्रेड करेगा। तब तक के लिए हम इसको छोड़ रहे हैं, हम वॉच करेंगे किस तरीके से कब इसमें सिग्नल आता है। तो जब भी सिग्नल आएगा मैं आपको इन्फॉर्म करूंगा। जब बाय का सिग्नल आएगा तो ये ट्रेड करेगा और लास्ट ट्रेड का टाइम भी दिखाएगा। तो तब तक हम वेट कर लेते हैं, जब नया सिग्नल आता है उसके बाद हम लोग बात करते हैं। तो यहाँ पे अब आप देख सकते हैं कि एक रनिंग आपको दिखा रहा है। रनिंग का मतलब है कि कोई ट्रेड चल रहा है और यहाँ पे इन्होंने दिखा दिया कि कितने पे बाय आया कितने पे सेल आया। साथ ही साथ सिंबल का नाम मैंने जैसे आपको बताया था, देख सकते हो आप, चेंज हो चुका है, ठीक है। तो इस तरीके से सिग्नल्स जनरेट होते हैं, बाय और सेल की एंट्रीज होती हैं और ऑटोमेटिक ट्रेडिंग होती है। अगर आप चाहते हैं तो हमारे प्लेटफॉर्म से सिक्स डेज़ का फ्री ट्रायल ले सकते हैं। उसके लिए आपको रजिस्टर करना होगा हमारे प्लेटफॉर्म AlgoCrab.com पर और उसके बाद आपका ट्रेड ऑटोमेटिकली हो जाएगा। यहाँ दोस्तों एक चीज़ मैं आपको बड़ी इंपॉर्टेंट बताने वाला हूँ, वो ये है कि आप कंप्यूटर यूज़ करते हैं या नहीं करते हैं इसका फ़र्क नहीं पड़ता। अगर आप हमारा प्लेटफॉर्म यूज़ करेंगे तो ये सारी स्ट्रेटजी जो हम ये हम बना के दिखा रहे हैं, आपको लगा के दिखा रहे हैं, ये सब काम आप मोबाइल से कर सकते हो। सिंपली आपको हमारी वेबसाइट मोबाइल में ओपन करनी है। अगर आपको एंड्रॉयड एप्लीकेशन चाहिए तो उसका भी लिंक हमारे पास है। अगर आप कहेंगे तो हम आपको एंड्रॉयड एप्लीकेशन भी प्रोवाइड कर सकते हैं। तो आप अपनी ट्रेडिंग को सक्सेसफुल बनाइए, ऑटोमेटिक बनाइए, ताकि आपका टाइम बचे, आप बार-बार मार्केट के साथ जुड़े ना रहें और जिसकी वजह से जो इमोशनली ट्रेड आपका होता है और उसकी वजह से नुकसान होता है वो ना हो।
तो दोस्तों आज हमने Super Trend Strategy के बारे में बात की है, जो Algo Crab के लिए एक पावरफुल टूल है। इस्तेमाल करके आप ट्रेडिंग डिसीजंस ले सकते हैं और अपनी ट्रेडिंग को ऑटोमेटिक बना सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ हमारे channel Algo Crab Trading Tutorial को सब्सक्राइब कीजिए और हमारी वेबसाइट Algo Crab पर विजिट कीजिए। यहाँ पर आपको इन्फॉर्मेटिव कंटेंट और साथ ही साथ छः दिन का फ्री ट्रायल मिलेगा।